नमस्कार दोस्तों, obtuse S पे आप सभी का स्वागत है। मैथमेटिक्स की इस सीरीज़ में हम लोग रिलेशन और फंक्शन के अंतर्गत डोमेन एंड रेंज को देख रहे हैं। तो लास्ट वीडियो में आपने डोमेन और रेंज से रिलेटेड कंसेप्ट को सीखा था और उससे रिलेटेड दो तीन क्वेश्चन सॉल्व किए थे। आज हम क्या करेंगे, हम उसी से रिलेटेड थोड़े से और क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। कंसेप्ट हम पहले से जानते हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें फाइंड करना है domain and range of the real function f of x equal to under root x minus one. लेकिन उससे भी पहले जो लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए चैनल को, और अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो उसे लाइक करें, शेयर भी करें, लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं। जितनी ज़्यादा रीच रहेगी उतना ज़्यादा हमें भी खुशी मिलेगी और उतना ज़्यादा हम नए नए कंटेंट आप तक लाते रहेंगे। अगर आप सब्सक्राइब किए रहेंगे तो आपको वीडियो के, के एग्ज़ाम से पहले से रिवीजन से लेके एग्ज़ाम होने के बाद काउंसलिंग की सारी प्रक्रिया तक हम आपके साथ इसी तरीके से नए नए कंटेंट आप तक लेके आते रहेंगे। तो चलिए क्वेश्चन को देखते हैं। इसका डोमेन और रेंज फाइंड करना है। तो लास्ट क्लास में मैंने आपको एक चीज़ बताया था कि अगर किसी फंक्शन में रूट लगा हो तो रूट के अंदर का टर्म आपको अगर ध्यान अगर आपको ध्यान आ रहा हो तो ये कभी निगेटिव नहीं हो सकता है। मतलब अंडर रूट माइनस वन ये कोई रियल नंबर नहीं है, ये एक इमेजिनरी नंबर हो जाता है। तो ये जो है फंक्शन कभी रूट के अंदर का टर्म निगेटिव नहीं हो सकता है। इसी प्रॉपर्टी को हम यूज़ करेंगे और कहेंगे कि x minus one कभी निगेटिव नहीं हो सकता है, मतलब या तो वो ज़ीरो होगा या ज़ीरो से बड़ा होगा। तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो आएगा x greater than equal to one, यानी x की वैल्यू या तो वन हो या ग्रेटर देन वन हो। तो ये वन से लेके इन्फिनिटी ऐसे मिलता है। ओपन और क्लोज ब्रैकेट के बारे में आप सबको पता ही होगा। तो आपका डोमेन क्या हो जाता है, यही यही चीज़ आपका डोमेन कहलाता है कि x की क्या क्या वैल्यू आप रख सकते हो। मैंने ये बताया था, ये आपका डोमेन होता है और डोमेन आपका क्या मिल गया, वन टू इन्फिनिटी। अब चलते हैं रेंज की ओर। तो अगर रेंज फाइंड करना हो तो मैंने आपको ये भी बताया था कि आपको क्या पता करना है, y की वैल्यू पता करनी है। तो y equal to f of x रखते हैं और एफ ऑफ एक्स की जगह मैं x minus one रख देता हूँ। दोनों और अगर स्क्वायर करेंगे हम तो ये कुछ इस तरह से बनता है कि x equal to y square minus one, ठीक है, प्लस वन। अब यहाँ पे जब आप देखते हैं तो आपको क्या दिखता है कि ये तो सारी वैल्यू आ रही है, y की कोई भी वैल्यू आप रख दो, y की निगेटिव वैल्यू भी रख दो। यहाँ से आप, आप देखिए, आप क्या यहाँ से अंदाज़ा, यही यही अंदाज़ा लगाएंगे ना कि आप यहाँ से y की निगेटिव वैल्यू भी रख सकते हैं। मतलब अब ये y square plus one है, अगर मैं पूछूँ y की क्या क्या वैल्यू आ सकती है तो यहाँ से दिख रहा है y की वैल्यू r आ सकती है। बट यहीं पर एक ट्रिक होती है। ट्रिक क्या होती है, एक तरीका होता है, आपको ध्यान देना होता है कि ये माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी नहीं हो सकता है। क्यों नहीं हो सकता है? अभी कुछ लोग कहेंगे कि रूट का टर्म जो है वो रूट जो है वो प्लस माइनस में आता है, बट ऐसा नहीं है। आप जब यहाँ पे वैल्यू रखोगे, यहाँ पे आप इनपुट देख रहे हैं, इनपुट आपने रखा था वन से लेके इन्फिनिटी, रूट का टर्म, ये टर्म कभी निगेटिव नहीं आएगा, निगेटिव नहीं आएगा तो ये शुरू कहाँ से होएगा, अगर मैं वन रख रहा हूँ यहाँ पे वैल्यू, ठीक है, जो यहाँ पे इनपुट है आपका, देखिए ये आपका क्या मिला, y square plus one equal to x. तो यहाँ से मुझे दिख रहा है कि x की वैल्यू शुरू है वन से, ठीक है, अगर x की वैल्यू शुरू है वन से तो x की मिनिमम वैल्यू वन अगर है तो y की वैल्यू मिनिमम पे क्या हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी, यानी मिनिमम पे ज़ीरो हो जाएगी अगर x को वन रख रहे हैं। और x अगर मैं इन्फिनाइट रख दूं तो y की वैल्यू क्या आएगी, y भी इन्फिनाइट आ जाएगा। तो रेंज क्या मुझे मिल रही है, रेंज मिल रही है ज़ीरो से इन्फिनाइट, क्योंकि रूट का टर्म निगेटिव नहीं होता है। वहाँ से हमने x की वैल्यू निकाल ली और फिर थोड़ा सा अंदाज़ा लगाते हुए, थोड़ा सा हम डोमेन को देखते हुए हम रेंज फाइंड किए और उससे हमें क्या पता लगा, जो हमारा रेंज है वो कहाँ से कहाँ तक है, ज़ीरो से इन्फिनिटी। तो यानी ये थर्ड ऑप्शन आपका करेक्ट है इस तरीके से। चलिए कुछ और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं जहाँ से आपकी थोड़ी सी और अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगी। लेकिन उससे पहले ज़रूरी इन्फॉर्मेशन जो कि सच में बहुत ज़रूरी है, थर्टी डेज़ से कम का समय बचा हुआ है और अब तैयारियां आपकी आखिरी फ़ेज़ में होंगी। आखिरी फ़ेज़ का मतलब अब आप रिवीजन कर रहे होगे या कोई कमी आपको दिख रही होगी तो उसमें सुधार कर रहे होगे। तो कमियां इस तरह से नहीं पता लगती जब तक हम टॉपिक वाइज क्वेश्चंस को, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस को ना सॉल्व कर लें। इसीलिए आपके पास है टॉपर्स मॉक टेस्ट मात्र रुपीज़ थ्री फिफ्टी में, जिसमें आपको मिलते हैं सेवेंटी फाइव से भी ज़्यादा टेस्ट्स, ठीक है। इन टेस्ट को देकर आप अपनी कमियों को पहचान सकते हैं और अभी भी समय है उसको सही करके अच्छी यूनिवर्सिटी में जाने का सपना साकार हो सकता है, क्योंकि अच्छी जगह से पढ़ने का महत्व ही अलग होता है। इसके अंदर आपको टॉपिक वाइज टेस्ट मिलते हैं जिनकी लैंग्वेज ऑब्वियसली इंग्लिश है, सिलेबस बेस्ड है, आपके पूरे सिलेबस को कवर करते हैं। इनको लगाने से आपका होलिस्टिक रिवीजन हो जाता है सारे टॉपिक्स का और आपको ये भी पता लग जाता है कि आपका कौन सा सेक्टर वीक है और अभी समय रहते आप उसे सही कर सकते हैं। आपका कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पर ये कॉन्टैक्ट नंबर लिखा हुआ है, यहाँ पर आप कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सएप कर सकते हैं जब भी आप चाहें, और जल्दी से जल्दी इसको ज्वाइन करें। बहुत सारे लोग टेस्ट दे रहे हैं, उनके बीच आप जब कंप्लीट करेंगे तो आप अपने लेवल को अच्छे से जज कर पाएंगे। तो इसको ज़रूर ज्वाइन करिए। पर्सनल राय भी मेरी यही रहेगी कि ज्वाइन करें और ज़्यादा से ज़्यादा टेस्ट दें, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करके एग्ज़ाम में जाएं, जिससे आपको कोई भी चीज़ टफ ना लगे वहाँ पे। साथ ही पार्ट ए ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। 25 क्वेश्चंस इसके आते हैं, तो 25 क्वेश्चन मतलब 100 नंबर, मतलब बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी 100 नंबर का मतलब। उसके लिए क्या करना है आपको, इसमें भी बहुत ज़्यादा क्वेश्चन ही सॉल्व करना एकमात्र विकल्प है। तो रुपीज़ वन फिफ्टी में आपको 115 प्लस टेस्ट यहाँ पर मुहैया कराए जा रहे हैं। उसके लिए भी सेम नंबर पर ही आपको कॉल करना है या व्हाट्सएप करना है, जिसमें आपको लैंग्वेज के टेस्ट हैं, इसमें वर्बल एबिलिटी, जनरल अवेयरनेस, ठीक है, मैथमेटिकल और क्वांटिटेटिव एबिलिटी वाली रीजनिंग सारी यहाँ पर है।
तो ज़रूर ज्वाइन करिए, दोनों टेस्ट आपके सामने आपके लिए ही ओपन है। जो भी आपको मन हो, जो भी चीज़ आपको लग रहा हो आपको जहाँ पे जिस सेक्टर में प्रैक्टिस ज़्यादा करनी है वो टेस्ट ज्वाइन कर लें और ज्वाइन करके बहुत अच्छी प्रैक्टिस करें, बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी में जाएँ। तो ये तो थी इंपॉर्टेंट चीज़ टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन करने को लेके। अब चलिए चलते हैं क्वेश्चंस की ओर। तो हमारे सामने ये क्वेश्चन है, ये बोल रहा है कि आपको इस फंक्शन की रेंज फाइंड करनी है। तो रेंज अगर मैं इसकी डोमेन की बात करूँ तो यहाँ पे कोई भी आप x की वैल्यू रखिए तो वो अपने आप ही सेटिस्फाई करेगा, तो x belongs to R हो जाएगा। तो ये देखिए यहाँ पर लिखा भी हुआ है। अब मैंने बताया था आपको क्या करना है, y equal to f of x लिख देना है। तो f of x क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर प्लस टू। थोड़ा सा सॉल्व करेंगे तो x आएगा क्या, under root y minus two. अब यहाँ से y की वैल्यू कैसे निकालेंगे, जैसे हम डोमेन निकालते थे वैसे ही अब इस फंक्शन का हमें डोमेन फाइंड करना होगा। इस फंक्शन का डोमेन क्या हो जाएगा, अगर हम ध्यान दें कि रूट के अंदर का टर्म कभी निगेटिव नहीं होता है, तो इस कंसेप्ट को यूज़ करते हुए हमारे पास आया था क्या, x equal to under root y minus two. इसको सॉल्व यूज़ करेंगे कि y minus two या तो ज़ीरो होएगा या ज़ीरो से बड़ा होएगा, y या तो टू होएगा या टू से बड़ा होएगा, यानी y belongs to कहाँ से कहाँ तक, टू से लेके इन्फिनिटी तक। देखिए कौन सा ऑप्शन आपका मैच कर रहा है। यहाँ पर देखिए दो ऑप्शन है, ए और सी, ध्यान देने की बात है ओपन ब्रैकेट और क्लोज ब्रैकेट में। ए ऑप्शन से ज़्यादा करेक्ट है, क्यों, क्या मतलब होता है ओपन ब्रैकेट और क्लोज ब्रैकेट का, ये भी मैं एक क्विक रिवीजन में आपको बता देता हूँ। अगर आपका ब्रैकेट इस तरह लगा हुआ है, उसके बाद कोई नंबर लिखा है, तो इसका मतलब क्या है, फंक्शन में ये वैल्यू यूज़ की जाएगी। जैसे यहाँ पर अगर देखें तो यहाँ पर इस ब्रैकेट में स्मॉल ब्रैकेट के बाद टू लिखा हुआ था, इसका मतलब क्या है कि फंक्शन में ये वैल्यू यूज़ नहीं की जाएगी, टू नहीं यूज़ की जाएगी, टू के बाद की सारी वैल्यूज़ यूज़ की जाएंगी। तो ये होता है ओपन और क्लोज ब्रैकेट का मतलब। अब यहाँ पर तो आप टू यूज़ ही कर सकते हैं, टू यूज़ करेंगे तो आपके फंक्शन के का की वैल्यू क्या आएगी, ज़ीरो आ जाएगी, जो कि बिल्कुल सही है। तो इसलिए हम यहाँ पे क्लोज ब्रैकेट यूज़ कर रहे हैं। तो उम्मीद है आपको ब्रैकेट समझ में आ गया होगा और उम्मीद है ये क्वेश्चन भी समझ में आया होगा कैसे इसका डोमेन, इसका रेंज और डोमेन दोनों फाइंड किया गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अब ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन भी आपको इसी तरीके से बोल रहा है कि आपको एक फंक्शन दिया हुआ है ये, ठीक है, इसको आपको क्या फाइंड करना है, इसकी आपको रेंज फाइंड करनी है, ठीक। तो रेंज अगर फाइंड करनी है तो रेंज फाइंड करेंगे हम इसको ले। और चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, y equal to x square minus four x plus five. अब इसकी रेंज फाइंड करनी है, तो रेंज कैसे फाइंड करेंगे, एक तो यही तरीका है कि y की वैल्यू जो है वो x, x की वैल्यू y के टर्म में निकाल लो।
तो ऐसा करने के लिए आपको एक चीज़ दिख रही होगी कि आपको ये बड़ा सा क्वाड्रेटिक सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक, आपको ये समझ में आ रहा होगा। लेकिन यहाँ पे क्वाड्रेटिक सॉल्व करके y की मतलब y की वैल्यू अगर मुझे x के टर्म, x की वैल्यू अगर y के टर्म में निकालना हो तो ये थोड़ा सा हमारे लिए टफ हो जाएगा। हम इसलिए इक्वेशन को थोड़ा सा अपने हिसाब से मॉडिफाई करेंगे, जो कि करने में कोई हर्ज नहीं है। फाइव को मैं फोर प्लस वन लिखता हूँ, इसको मैं x माइनस टू का होल स्क्वायर लिख सकता हूँ plus one equal to y। यहाँ से क्या लिख सकता हूँ, x माइनस टू का whole square equal to y minus one. और उसके बाद ये याद रखिएगा ये क्या पहुँचा है, x माइनस टू का whole square equal to y minus one. यहाँ से स्क्वायर रूट हटा दीजिए तो x minus two equal to under root y minus one और x इक्वल टू क्या आ जाएगा, two plus under root y minus one. ये आपको एक वैल्यू मिल गई एक फंक्शन की। अब यहाँ पे आप क्या है, अब आपको देखना है कि आप y की क्या क्या वैल्यू रख सकते हैं। तो फिर से वही कंसेप्ट कि रूट के अंदर का टर्म आप क्या है, कभी निगेटिव नहीं होगा, ये ज़ीरो होगा या ज़ीरो से बड़ा होगा। तो यहाँ से देखिए अभी आपको सब कुछ दिखने लगेगा। यहाँ से आपको एक चीज़ बहुत क्लियरली दिखेगी। पहली चीज़ तो ये मिल गई कि y greater than equal to one आ गया, यानी इसका जो रेंज है वो क्या है, वो वन से बड़ा है, ठीक। तो वो तो ये ऑप्शन करेक्ट हो गया, यहाँ पे बी ऑप्शन आपने सीधे सीधे कर लिया कि y belongs to one comma infinity. लेकिन एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, क्या ध्यान रखना है आपको, यहाँ से आपको रेंज भी आप, आपको जो है डोमेन भी समझ में आ रहा है। क्या समझ में आ रहा है कि अगर ये ज़ीरो हो जाए तो x मिनिमम क्या हो सकता है, टू हो सकता है। देखिए x इक्वल टू टू, क्योंकि रूट का टर्म निगेटिव होएगा नहीं तो टू, तो टू से इन्फिनिटी तक इसकी वैल्यू हो सकती है। तो यहाँ से आपको दिख रहा है साफ, देखिए सब कुछ बहुत ही क्लियरली विजिबल है। तो इस तरीके से ये सारे क्वेश्चंस को सॉल्व आप कर सकते हैं। आपको डोमेन रेंज अब क्लियर हो गया होगा। तो उम्मीद है वीडियो भी पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। कोई क्वेरी अगर हो आपको तो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब किए रखेंगे, बहुत ज़रूरी है चैनल को सब्सक्राइब करना। और टेस्ट सीरीज़ ज़रूर ज्वाइन करें, मात्र रुपीज़ थ्री फिफ्टी में आपके लिए ही है ये। और इस नंबर पर आप कॉल करें। वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को। धन्यवाद।